Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग biased parallel clippers के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम लोग series clippers और clippers क्या होते हैं इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पे हम लोग सबसे पहले जानेंगे parallel clippers क्या होता है, फिर उसके बाद हम लोग biased parallel clippers देखेंगे। तो देखिए, parallel clippers एक ऐसा क्लिपर होता है जिसमें जो हमारा PN junction diode, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे PN junction diode जो होता है वो पैरेलल कनेक्ट होता है विद आउटपुट, आउटपुट के साथ पैरेलली कनेक्ट होता है, इसीलिए हम इसको parallel clippers बोलते हैं। ये आपने समझा। इसका दूसरा नाम हम बोले तो shunt clippers इसको हम बोलते हैं। parallel clippers का दूसरा नाम है shunt clipper. तो ये आपने समझा parallel clipper होता क्या है। अब क्लिपर क्या होता है जल्दी से जान लीजिए। क्लिपर होता है वो, जैसे मान लीजिए हमारे पास इनपुट वेवफॉर्म होती है तो हम उसको रिड्यूस कर देते हैं, तो वो क्लिपर का काम होता है। वो क्या करता है, वेव फॉर्म को रिड्यूस कर देता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, पॉजिटिव में भी है, नेगेटिव में भी, पॉजिटिव में भी, नेगेटिव। यहाँ पे केवल पॉजिटिव में ही वेव फॉर्म है, बाकी नेगेटिव वाला क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। तो ये काम होता है क्लिपर का। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से, यहाँ पे कुछ इस तरीके से रिड्यूस हो, तो ये काम होता है क्लिपर का। ठीक इसी तरह से parallel clipper का भी यही काम होगा। तो चलिए parallel clipper के वर्क को समझते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने क्या दिया, एसी सोर्स दिया, ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमारा डायोड है। अब देखिए एसी का काम ये होता है, एसी का नेचर ये होता है कि वो प्लस माइनस की पोलैरिटी को चेंज करता रहता है। मान लीजिए कभी ये प्लस, कभी ये माइनस, कभी ये माइनस, कभी ये प्लस, ये पोलैरिटी को चेंज करता रहता है कुछ इस तरीके से। यानी कि ये पहले पॉजिटिव हाफ साइकिल में होगा, फिर नेगेटिव हाफ साइकिल में, फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल, फिर नेगेटिव हाफ साइकिल, इस तरीके से ये वर्क करेगा। तो चलिए इनपुट से आउटपुट को देखते हैं कि कैसे होगा इसमें parallel clippers में। तो यहाँ पे देखिए, जैसे ही हमने यहाँ पे इसको हमने प्लस माना, इसको माइनस माना, यानी कि नेगेटिव पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए ये प्लस ये माइनस। तो यहाँ पे ये जो हमारा डायोड है P N, P N junction diode है, ये किस में हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस में। किस में हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस में। तो जब ये फॉरवर्ड बायस में होगा तो इसमें करंट फ्लो होगा, दैट मीन्स ये क्लोज स्विच की तरह काम करेगा। किसकी तरह काम करेगा, क्लोज स्विच की तरह। इसीलिए हमें आउटपुट पे कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। ये आपने समझा कि जब ये फॉरवर्ड बायस में होगा तो ये क्लोज स्विच की तरह काम करेगा ये डायोड, जिससे हमें आउटपुट पे कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा। अब देखिए फॉरवर्ड बायस क्या होता है, जब पी वाला प्लस से और एन वाला माइनस से कनेक्ट होता है तो हम उसको फॉरवर्ड बायस कहते हैं। यहाँ पे पी प्लस एन माइनस से कनेक्ट है, ये आपने समझा। अब चलिए नेगेटिव हाफ साइकिल की बात करते हैं। यहाँ पे पॉजिटिव हाफ साइकिल में हमें यहाँ पे आउटपुट पे कुछ नहीं मिलेगा, आउटपुट पे हमें नहीं मिलेगा वेव फॉर्म, हमें इनपुट पे तो है लेकिन आउटपुट पे नहीं मिलेगा। अब चलिए देखते हैं नेगेटिव साइकिल के लिए, तो ये प्लस हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा माइनस। तो आप देख सकते हैं ये P माइनस से और N प्लस से कनेक्ट है, तो इस केस में हमारा ये जो डायोड होगा वो रिवर्स बायस में होगा, इस केस में रिवर्स बायस में होगा। और रिवर्स बायस में क्या होता है, करंट नहीं फ्लो होती है। तो जब करंट नहीं फ्लो होगी तो ये एक ओपन स्विच की तरह एक्ट करेगा, ओपन स्विच की तरह एक्ट करेगा। और जितना आप इनपुट पे सप्लाई दे रहे हैं उतना हमें आउटपुट पे रिसीव हो जाएगा, क्योंकि ये ओपन स्विच की तरह बिहेव करेगा। तो जितना इनपुट पे दे रहे हैं आपको आउटपुट पे उतना मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इनपुट पे आपने दिया वोल्टेज, आउटपुट पे आपको इस तरीके से वोल्टेज मिल गया।
तो ये आप समझ लीजिए इसको अच्छे से कि यहाँ पे क्या होता है, जस्ट series clipper का अपोजिट होता है। यहाँ पे क्या होता है, जब फॉरवर्ड बायस में होता है तो हमें हमें आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलता है, और रिवर्स बायस में होता है तो आउटपुट पे सिग्नल मिलता है। इसको आप अच्छे से समझिए। तो ये आपने समझा parallel clippers का। इसको देखिए आप, यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो पॉजिटिव वेव फॉर्म है वो गायब हो जा रहा है, वो डिस्कनेक्ट हो रहा है। तो इसको हम कहेंगे parallel positive clipper. क्या कहेंगे? Parallel positive clipper. और अगर निगेटिव वेव फॉर्म गायब होता तो हम इसको कहते हैं parallel negative clipper. यहाँ पे पॉजिटिव वाला देख सकते हैं आप गायब हो रहा है। तो इसी हिसाब से हमारे पास दो parallel clipper होते हैं, एक parallel positive clipper, एक parallel negative clipper. अब चलिए जल्दी से नेगेटिव वाले को भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद biasing समझते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन बिल्कुल सेम है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि डायोड की डायरेक्शन को हम चेंज कर देंगे, रिवर्स कर देंगे। तो डायोड की डायरेक्शन रिवर्स हो गई, ये हमारा पी टर्मिनल, ये एन टर्मिनल, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे जो हम इनपुट देंगे तो ये हम मान लेते हैं कि ये प्लस है, ये माइनस है during the positive half cycle, तो ये प्लस ये माइनस। इस केस में डायोड जो है हमारा रिवर्स बायस में है, किसमें है? रिवर्स बायस, एन प्लस से, यहाँ पे देखिए पी माइनस से एन प्लस से कनेक्ट है, तो ये रिवर्स बायस में है। और रिवर्स बायस में जानते हैं आपको आउटपुट पे मिलेगा यहाँ पे, क्योंकि ये हमारा रिवर्स बायस में जो है वो ओपन स्विच की तरह एक्ट करेगा। तो इस तरह से जो इनपुट पे वोल्टेज होगा वो आपको आउटपुट पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं during the positive half cycle you will you will get same signal at the output, आपको आउटपुट पे भी सेम सिग्नल मिलेगा। ये आपने समझा। अब चलिए जरा समझते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए। तो नेगेटिव के लिए ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। तो इस केस में एन नेगेटिव पी पॉजिटिव से कनेक्ट है, यानी कि पी पॉजिटिव एन नेगेटिव, तो फॉरवर्ड बायस में होगा और फॉरवर्ड बायस में ये क्लोज स्विच की तरह एक्ट करेगा। That means यहाँ पे वोल्टेज हमें आउटपुट पे नहीं मिलेगा, आउटपुट पे वोल्टेज हमें नहीं मिलेगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ये डिस्कनेक्ट हो गया। फिर उसके बाद फिर हमें पॉजिटिव वेव फॉर्म मिलेगा, नेगेटिव वेव फॉर्म नहीं मिलेगा। तो इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं आप नेगेटिव वेव फॉर्म गायब हो रहा है। तो इस, इसीलिए हम इसको क्या कहेंगे, parallel negative clipper. क्या कहेंगे, parallel negative clipper. I hope ये दोनों आपको अच्छे से क्लियर होगा। अब चलिए हम लोग समझते हैं यहाँ पे biasing की, यानी कि अगर हम इसमें एक बैटरी को भी इंट्रोड्यूस कर दें तब क्या फ़र्क पड़ेगा। तो देखिए हम क्यों इंट्रोड्यूस करते हैं बैटरी को। यहाँ पे क्या हो रहा है, या तो पॉजिटिव वाला पूरी तरीके से गायब हो रहा है या तो नेगेटिव वाला पूरी तरीके से गायब हो रहा है। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि मैं पॉजिटिव में भी थोड़ा सा हमको सिग्नल मिले। तो उस केस में हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक बैटरी इंट्रोड्यूस कर देते हैं, यानी biasing कर देते हैं। तो parallel clipper with biasing, तो parallel positive clipper का मतलब दो टाइप के होते हैं ना, पैरेलल पॉजिटिव और पैरेलल नेगेटिव। तो पैरेलल पॉजिटिव में भी हम क्या कर सकते हैं, दो तरह की biasing, एक positive biasing, एक negative biasing. यहाँ पे भी दो तरीके कर सकते हैं। अब आपको फिगर से अच्छे से क्लियर होगा, यहाँ पे देख सकते हैं।
जैसे कि यहाँ पे फिगर है, यहाँ पे parallel positive clipper हमने लिया है, ये आप देख सकते हैं positive clipper बिल्कुल सेम टू सेम फिगर है, बस केवल हमने क्या कर दिया, यहाँ पे biasing कर दिया है। और कौन सी biasing, positive biasing, plus minus plus minus, देख सकते हैं आप अच्छे से। ये parallel clipper, parallel positive clipper with positive biasing. ठीक उसी तरह से parallel positive clipper with negative biasing हो जाएगा यहाँ पे, सेम टू सेम। ठीक इसी तरह से आप लोग नेगेटिव clipper भी ले सकते हैं, यानी कि ये वाला डायोड की डायरेक्शन को आपको क्या करना है, रिवर्स करना है। तो इस तरीके से आप रिवर्स कर देंगे, यहाँ पे positive biasing कर देंगे, फिर यहाँ पे negative biasing कर देंगे। तो इस तरह से चार टाइप बनेंगे। तो चलिए समझते हैं हम इसको और इसके इनपुट और आउटपुट को प्लॉट करते हैं। तो पहला हमारा ये है केस, तो इस केस में क्या होगा, तो इस केस में चलिए मान लेते हैं ये हमारा प्लस है और ये हमारा माइनस है, ये तो ये हमारा इनपुट है और ये हमारा बैटरी है, तो इसका भी कुछ ना कुछ पोटेंशियल होगा, इसको हम मान लेते हैं वीबी। अब आपको क्या मालूम है, हमें आउटपुट पे सिग्नल कब मिलेगा, जब हम डायोड को रिवर्स बायस में सप्लाई देंगे। किसमें सप्लाई देंगे, रिवर्स बायस में। तो ये हमारा है पी टर्मिनल, ये हमारा एन टर्मिनल है। तो यहाँ पे आप देखिए एन वाला प्लस से कनेक्ट है और पी वाला माइनस से कनेक्ट है। तो यहाँ पे पी वाला माइनस से, एन वाला प्लस से, तो यानी कि बैटरी के हिसाब से तो ये रिवर्स बायस में है, यानी कि बैटरी के हिसाब से रिवर्स बायस में। अब इसके हिसाब से देखिए, इनपुट के हिसाब से हम यहाँ पे पॉजिटिव हाफ साइकिल की बात कर रहे हैं, यानी कि जब हमारा सिग्नल इस तरीके से होगा पॉजिटिव हाफ साइकिल, तो यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, तो ये तो वही फॉरवर्ड बायस में है आपका। यहाँ पे वी आई के हिसाब से अगर हम देखें तो पी प्लस एन माइनस से कनेक्ट है, यानी कि फॉरवर्ड बायस में है। तो फॉरवर्ड बायस में आपको आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलेगा, लेकिन ये रिवर्स बायस में तो इससे आपको मिलेगा। तो देखिए ये जो वी आई है वो धीरे धीरे इंक्रीज होगा और ये जो हमारे वी बी वो फिक्स होगा, क्योंकि ये ए सी है, ये देखिए धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है और ये वी बी हमारा जो होगा फिक्स होगा। तो क्या होगा कि इस वी बी की वजह से आपको वी ओ पे आउटपुट मिलेगा, क्योंकि भाई ये रिवर्स बायस में बना रहा है ना, एन को प्लस पी को माइनस में, तो रिवर्स बायस में जब भी होगा तो आपको आउटपुट पे सिग्नल मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको आउटपुट पे सिग्नल मिल रहा है, लेकिन कंडीशन ये है कि जब वी आई बढ़ जाएगा, यानी वी आई क्या है, फॉरवर्ड बायस, फॉरवर्ड बायस बढ़ जाएगा ज़्यादा तो फिर आप, आपको आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वीबी के खास लिमिट तक आपको मिल रहा है आउटपुट पे सिग्नल, फिर उसके बाद नहीं मिल रहा है। जब वीबी से ग्रेटर देन हो जा रहा है वी आई, जब V I greater than V B हो जाएगा तब आपको आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलेगा, क्योंकि फॉरवर्ड बायस कैरेक्टर तब बढ़ जाएगा। तब वी आई जब बढ़ जाएगा ज़्यादा तो फॉरवर्ड बायस कैरेक्टर बढ़ जाएगा, दैट मीन्स आपको आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से रिड्यूस वेवफॉर्म हमको मिलेगा। बहुत ही सिंपल है ये। अब हम लोग समझते हैं चलिए निगेटिव साइकिल के लिए, यानी कि ये हम कर देंगे निगेटिव और ये कर देंगे पॉजिटिव। तो इस केस में देखिए पी निगेटिव एन पॉजिटिव, तो यानी कि इसको काट देते हैं। यहाँ पे वी आई का केस जो हम देखेंगे पी निगेटिव एन पॉजिटिव, तो ये भी रिवर्स बायस में हो गया और ये भी रिवर्स बायस में, तो रिवर्स बायस में दोनों है। तो आपको मालूम है कि जब रिवर्स बायस में होगा तो आउटपुट, आपको आउटपुट पे सिग्नल मिलेगा। तो सिंपल है, ये आपको आउटपुट पे सिग्नल मिल गया।
ये बहुत ही सिंपल है। तो ये आपने पहला केस समझ लीजिए। अब चलिए समझते हैं हम लोग parallel positive clipper with negative bias. ये second case, parallel positive clipper with negative bias. तो इस केस में हमने क्या किया, बिल्कुल सेम टू सेम है, केवल हमने बैटरी की डायरेक्शन को चेंज कर दिया है। तो यहाँ पे ये हमारा पी टर्मिनल, ये एन टर्मिनल, और यहाँ पे बैटरी के हिसाब से चलिए देखते हैं, यानी कि वी बी हमारा बैटरी है, इसके हिसाब से देखते हैं तो यहाँ पे एन निगेटिव से पी पॉजिटिव से, यानी पी पॉजिटिव एन निगेटिव, तो यानी बैटरी के हिसाब से तो फॉरवर्ड बायस में हो गया। अब हम पॉजिटिव हाफ साइकिल की बात करें तो ये प्लस ये माइनस होगा हमारा पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए, ये ये प्लस ये माइनस। तो इस केस में देखिए पी पॉजिटिव से और एन निगेटिव से कनेक्ट है, यानी वी आई की हम बात कर रहे हैं। तो, तो इस केस में आप देख सकते हैं कि पी प्लस और एन माइनस से ये भी फॉरवर्ड बायस में हो जाएगा, तब ये भी फॉरवर्ड बायस में, तो यानी दोनों फॉरवर्ड बायस में। तो जब फॉरवर्ड बायस में होगा तो आपको आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलेगा, दोनों फॉरवर्ड बायस में। तो इसीलिए देख सकते हैं आप सिंपली आउटपुट पे आपको कोई सिग्नल नहीं मिल रहा है during the positive half cycle. अब चलिए नेगेटिव हाफ साइकिल की बात करते हैं, तो ये नेगेटिव हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा। भाई बैटरी तो नहीं चेंज होगी, बैटरी तो वही रहेगी। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में ये होगा कि ये हमारा फॉरवर्ड बायस में है, तो ये हमारा फिक्स रहता है भाई, ये वीबी जो है फिक्स रहता है और ये धीरे धीरे इंक्रीज होगा ना, वी आई धीरे धीरे इंक्रीज होगा। तो देखिए जब तक वी आई इंक्रीज होगा, यानी वी आई इस केस में क्या है, रिवर्स बायस में है भाई, नेगेटिव हाफ साइकिल में क्या है, रिवर्स बायस में है। तो ये रिवर्स बायस कैरेक्टर जब तक बढ़ेगा, और ये तो अपना फिक्स है, तो करंट कैसे फ्लो होगा इसको देखिए आप यहाँ पे इस तरीके से आप देखिए, यहाँ पे देखिए वी आई क्या हो रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो धीरे धीरे बढ़ रहा है। फिर वी बी को जब ये क्रॉस कर लेगा, वी बी किस में है यहाँ पे, वी बी आपका किसमें है, N negative P positive, V B है हमारा फॉरवर्ड बायस में। तो जब ये फॉरवर्ड बायस को क्रॉस कर देगा रिवर्स बायस वाला, तब करंट फ्लो, तब आपको सिग्नल मिलेगा, सॉरी करंट नहीं, आपको आउटपुट पे सिग्नल मिलेगा। कब मिलेगा, जब रिवर्स बायस कैरेक्टर ज़्यादा होगा। तो रिवर्स बायस कैरेक्टर कब ज़्यादा होगा, जब V I greater than V B होगा, वी आई जब ग्रेटर देन वी बी होगा। तो यहाँ पे आप देखिए ये आपका वी बी है मान लीजिए, जब इससे बड़ा हो जाएगा तब आपका करंट यहाँ पे, तब आपको यहाँ पे सिग्नल मिलेगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पे दिखा दिया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे वी बी को मान सकते हैं, यहाँ पे आप इस तरीके से प्लॉट करेंगे। अब हम लोग समझते हैं अपने नेक्स्ट केस को। तो निगेटिव क्लिपर की बात करते हैं, यानी कि इस तरीके से आप देख सकते हैं, इसको आप समझ चुके हैं। अब हम लोग बायसिंग करेंगे इसमें, तो parallel negative clipper with positive bias, यानी कि पॉजिटिव बायस यहाँ पे दे रहे हैं। तो चलिए देखते हैं इसको। तो during the positive half cycle ये प्लस होगा, ये माइनस होगा, और इसके हिसाब से चलिए देखते हैं पहले वीबी के हिसाब से ये किसमें है। तो ये हमारा पी टर्मिनल, ये एन टर्मिनल, तो यहाँ पे पी पॉजिटिव से एन निगेटिव से कनेक्ट है, यानी कि ये फॉरवर्ड बायस में है बैटरी के हिसाब से। इसके हिसाब से देखते हैं तो ये हमारा पी निगेटिव से एन पॉजिटिव से कनेक्ट है, यानी रिवर्स बायस में है। ये वी आई का है, और ये किसके लिए है, पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए है। इसको आप याद रखना, हम पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए पहले लेते हैं। तो ये आपने समझा। अब चलिए देखते हैं इसमें क्या होगा।
तो इस केस में देखिए जब रि-, ये रिवर्स बायस में, तो रिवर्स बायस कैरेक्टर जब बढ़ेगा फॉरवर्ड बायस से, तब इसमें जाके आपको आउटपुट पे सिग्नल मिलेगा। और इनिशियली आपका क्या है, वी बी ग्रेटर है वी आई से, इनिशियली आपका वी बी जो ग्रेटर है वी आई से, यानी फॉरवर्ड बायस कैरेक्टर ज़्यादा है, तो शुरुआत में तो आपको सिग्नल नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे वी आई का वैल्यू ग्रेटर होता जाएगा वैसे वैसे आपको सिग्नल मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसको। यहाँ पे देखिए आपको शुरुआत में सिग्नल नहीं मिलेगा, शुरुआत में सिग्नल नहीं मिलेगा क्योंकि वी बी क्या है, फॉरवर्ड बायस, फॉरवर्ड बायस में आपको नहीं मिलता है। तो जैसे जैसे वी आई का वैल्यू बढ़ जाएगा, वी बी को क्रॉस कर जाएगा, जब V I greater than V B हो जाएगा, V I greater than V B का मतलब रिवर्स बायस कैरेक्टर ज़्यादा हो जाएगा फॉरवर्ड बायस से, तब आपको यहाँ पे सिग्नल आउटपुट पे मिलेगा इस तरीके से। फिर क्या होगा, फिर डिक्रीज होगा, फिर नहीं मिलेगा आपको। तो ये आपने पॉजिटिव हाफ साइकिल का समझा। अब नेगेटिव हाफ साइकिल का समझते हैं। नेगेटिव हाफ साइकिल में ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो जब ये नेगेटिव ये पॉजिटिव हो गया तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। तो पी पॉजिटिव एन नेगेटिव यानी दैट मीन्स ये फॉरवर्ड बायस में हो गया, ये भी फॉरवर्ड ये भी फॉरवर्ड, तो फॉरवर्ड बायस में आपको कोई भी आउटपुट पे सिग्नल नहीं मिलेगा। तो इसीलिए यहाँ पे हमने इसको प्लॉट कर दिया। तो ये आपका थर्ड केस भी हो गया। अब लास्ट केस को देखते हैं, हमारा parallel negative clipper with negative bias. तो यहाँ पे नेगेटिव clipper negative bias के साथ में है, तो इस केस में चलिए देखते हैं जल्दी से। तो ये हमारा प्लस पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए, ये माइनस। अब इसके हिसाब से देखते हैं तो यहाँ पे हमारा ये P है, ये N है। यहाँ पे P आपका नेगेटिव से, N आपका पॉजिटिव से, यानी कि ये रिवर्स बायस में है। और इसके हिसाब से VI के हिसाब से देखें तो VI के हिसाब से भी हमारा P negative N positive, यानी इससे भी रिवर्स बायस में है। ये पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए हम ले रहे हैं, तो दोनों से रिवर्स बायस में है तो आपको आउटपुट पे सिग्नल मिलेगा। जैसे इनपुट पे आपने दिया तो आउटपुट पे आपको सिग्नल मिलेगा। अब हम लोग क्या करेंगे, नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए लेंगे, यानी यहाँ से शुरुआत करेंगे तो ये हमारा नेगेटिव हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में आपका वी आई जो होगा, वी आई वो हो जाएगा फॉरवर्ड बायस में। किस में हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस में, और ये रिवर्स बायस में है। तो आपको मालूम है रिवर्स बायस में आपको क्या मिलेगा, सिग्नल मिलेगा, फॉरवर्ड में नहीं मिलेगा। तो जैस-, जब आपका वी बी, वी बी ज़्यादा होगा, मतलब रिवर्स बायस ज़्यादा होगा, तब आपको सिग्नल मिलेगा। जैसे ही V I greater than V B हो जाएगा, यानी फॉरवर्ड बायस वाला जब ज़्यादा हो जाएगा, तब आपको सिग्नल नहीं मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे एन नेगेटिव पी पॉजिटिव से कनेक्ट है भाई, तो ये फॉरवर्ड बायस में ही तो हुआ। तो जब फॉरवर्ड बायस वाला ज़्यादा हो जाएगा तब आपको सिग्नल नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे पहले आपको क्या हो रहा है, यहाँ पे पहले आपको सिग्नल मिल रहा है क्योंकि वी बी तो फिक्स है, लेकिन जैसे ही वी आई की वैल्यू ग्रेटर देन हो गई वी, वी, वी बी से, आपको सिग्नल नहीं मिलेगा। इस तरीके से इसका ग्राफ होगा। तो आई होप ये आपको चारों केस अच्छे से समझ में आए होंगे पैरेलल बायस क्लिपर के। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.